साथियों नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? मैं Akshay Patel एक बार आप सभी का स्वागत करता हूं अनअकैडमी के इंडिया के लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म अनअकैडमी के let's crack Rajasthan exam YouTube channel पर। साथियों एक बार जल्दी से मुझे कंफर्म करके बताएगा क्या मेरी आवाज़ आप सभी तक क्लियर आ रही? एक बार फास्ट कमेंट करिएगा। और आई होप वीडियो और वॉइस वगैरह क्लियर है। सो एक बार आप सभी साथी एक बार कमेंट करके बताइएगा कि आप सभी तक मेरी आवाज़ क्लियर आ रही है। आई होप क्लास लाइव हो चुकी है। सो हम लोग स्टार्ट करते हैं। और आप सभी का स्वागत है अनअकैडमी के let's crack Rajasthan exam YouTube channel पर। आप हैं RPSC कैटेगरी और यहाँ पर आप प्लस सब्सक्रिप्शन के साथ में जुड़ सकते हैं। उसके बाद एक्सेस कर सकते हैं unlimited live and recorded courses from India best educator. So please subscribe now Unacademy plus. आज हम लोग Mathematics में VDO Exam के लिए Percentage की क्लास वन पढ़ने वाले हैं। बिल्कुल बेसिक बेसिक से क्वेश्चन करेंगे धीरे धीरे और इसी सीरीज को हम कंटिन्यू भी करेंगे। बेसिक क्लास होगी आज, छोटे छोटे से क्वेश्चन करेंगे और चार पांच क्लासें आपकी Percentage की, उस तरीके profit loss, simple interest, compound interest, ऐसे ही कंटिन्यू हम लोग पढ़ते रहेंगे। और मेरा नाम Akshay Patel है और मैं पोस्ट ग्रेजुएट हूँ और मैं पिछले चार सालों से आप लोग को पढ़ा रहा हूँ और मेरा Maths और हिंदी सब्जेक्ट है। Maths आप यूट्यूब पर भी फ्री क्लासेस पढ़ते हैं, बट Maths का प्लस कोर्स भी मेरा अनअकैडमी पर ऐप पर अवेलेबल है, तो आप लोग प्लस कोर्स को भी इनरोल कर सकते हैं। हिंदी की मेरी क्लास एक अनअकैडमी लर्निंग ऐप पर एक बजे होती है और तीन बजे होती है। ये दोनों फ्री क्लासेस होती हैं अनअकैडमी लर्निंग ऐप पर। और एक बजे इसी यूट्यूब चैनल पर शाम को साढ़े आठ बजे भी क्लास बिल्कुल फ्री होती है, ठीक है। तो ये तीन क्लासेस आपके लिए हिंदी की हिंदी की क्लासेस हैं। ये आर एस पेपर फोर के लिए, मेंस के लिए और VDO Exam के लिए, कोई भी EXAMS जहाँ पर हिंदी व्याकरण आती है तो वहाँ पर आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास को हम लोग स्टार्ट करते हैं। और आपकी स्क्रीन पर ये पहला क्वेश्चन आ चुका है, सो इसको बनाने की कोशिश करें। और जितने भी साथी हैं क्वेश्चन को ट्राई जरूर करें। 120% का zero point eight, zero point zero eight percent के बराबर है। अच्छा नहीं, ऊपर लिखा हुआ पाँच हजार का, यहां से पढ़िएगा हिंदी में, हिंदी में यहां से पढ़िएगा। पाँच हजार का 120% का 0.08% के बराबर है, मतलब 0.08% ऑफ 120% ऑफ 5000, 50,000 लिखा हुआ, ध्यान दीजिएगा 50,000 लिखा हुआ है, सही से पढ़िएगा वरना गड़बड़ हो जाएगा। आई होप यहाँ पर एक जीरो ज़्यादा लगा हुआ है, 5000 ही होगा तभी इतने में उत्तर आएगा, वरना गड़बड़ हो जाएगा। तो आप एक जीरो को हटाइएगा भाई, एक जीरो को कम करिएगा, ये 5000 ही है, ध्यान दीजिएगा, वरना फिर आंसर मैच नहीं करेगा।
ठीक है, अब क्वेश्चन सही है, पाँच हजार ही है वहां पर। जल्दी से बनाइए, सभी साथी बनाओ, जो भी साथी आ चुके हैं क्लास में मेरी सभी को नमस्कार, और सभी वीडियो को लाइक करके वीडियो को शेयर कर दें। जितने भी साथियों ने क्लास को ज्वाइन कर लिया है प्लीज वीडियो को लाइक करके वीडियो को शेयर कर दें। देखिए ऐसी सवालों में आपको बता दें सीधे सीधे कुछ लोग उत्तर ए बता रहे हैं, ए तो उत्तर नहीं आएगा। चलिए आइए देखते हैं। ऐसे सवालों में कोई डायरेक्ट आसान सी कोई ट्रिक नहीं होती, बस आपको कंसेप्ट ही यूज करना होता है। ये पाँच हज़ार का 120 परसेंट यानी 120 और परसेंट लगा तो अपान में 100 और 0.08 परसेंट की बात की जा रही है, ध्यान दीजिएगा। अब पहले हम सबसे पहले निकालने का यानी इसके इक्वल लिखा रहा होगा, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। तो यहां पर आपको निकालना है, पहले इसका निकाल लेते हैं। कुछ सवाल में कुछ ना कुछ मिसिंग है क्या भाई? नहीं, मिसिंग नहीं है। चलो एक जीरो से एक जीरो ये काट दिया, एक जीरो से एक जीरो ये काट दिया, तो ये यहां से मेरे पास कितना आ जाएगा, यहां से मेरे पास आ जाएगा सिक्स थाउजेंड आ जाएगा। अब सिक्स थाउजेंड का कह रहा कि zero point zero eight percent यानी into zero point zero eight upon में हंड्रेड। अब ये पॉइंट हटाओगे दो जीरो और नीचे आ जाएंगे, तो इन तीन जीरो से इन तीन जीरो को कट कर दिया ना, नीचे मेरे पास याद रखिएगा एक जीरो बच गया है, नीचे मेरे पास एक जीरो बच गया है, तो यहां से मेरा उत्तर जो आ जाएगा वो 48 आ जाएगा। कितना आ जाएगा उत्तर मेरा? 48 आ जाएगा। नहीं भाई, नीचे एक जीरो बचा है तो फिर तो गड़बड़ है, यानी I hope फिर फिफ्टी थाउजेंड ही होना चाहिए। क्यों? फिर तो फिफ्टी थाउजेंड होना चाहिए, तभी चार जीरो नीचे से पूरे जीरो खत्म हो जाएंगे और फोर्टी एट, हाँ भाई गड़बड़ है, यहाँ पर होना चाहिए फिफ्टी थाउजेंड ही कर लीजिएगा तो फोर्टी फिफ्टी फोर्टी एट आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, ये वाला आंसर करेक्ट है, आप वहां पर फिफ्टी थाउजेंड ही करिएगा तभी आंसर आएगा, चूंकि ये जीरो फिर ये सिक्सटी थाउजेंड आएगा तो सीधे सीधे चार जीरो नीचे मेरे से खत्म हो जाएंगे और ऊपर डायरेक्टली फोर्टी एट आ जाएगा जब आप मल्टीप्लाई करोगे। तो इसको सही कर लीजिएगा, ये फोर्टी एट ही आपका करेक्ट उत्तर होगा। ठीक है, चलिए आइए अगले प्रश्न पर। अच्छा, पॉइंट वाले सवालों में बहुत गलतियां होती हैं कि कहाँ पॉइंट कब कितना है, ये बताइए। एक संख्या जो 16 परसेंट बढ़ाए जाने पर वन थाउजेंड नाइनटीन हंड्रेड फोर्टीन हो जाती है, यह संख्या बताइए। बताइए, काफी सिंपल सा सवाल है, कोई <clears throat> इतना टफ नहीं है, एक बार कोशिश करिए जरूर बनेगा।
मैथ के सवाल में अगर आप कोशिश नहीं करते तो फिर तो कोई बात ही नहीं, मैं जितनी बार समझा लूँ आपको कुछ आने वाला नहीं है। जब तक आप खुद से ट्राई नहीं करेंगे तब तक बात बनेगी नहीं, आप लिख के रख लीजिए। तो मेरा मानना यह है। और गुड नमस्कार जी, नमस्कार सभी साथियों को, सभी साथियों को नमस्कार। किसी के उत्तर नहीं आ रहे भाई, ट्राई किया करो तुम लोग, सिंपल सी बात। देखो डायरेक्ट कॉन्सेप्ट, सबसे पहले मैंने मुझसे जितने Percentage की बेसिक क्लास पढ़ी है बहुत आराम से इस क्वेश्चन को करेगा। सोलह परसेंट का मतलब होता है चार बटे में पच्चीस। आप कहोगे ये कैसे आया, है ना, ये भी तो सवाल आपके होते हैं। सोलह बटे में सौ कर लो और इसको चार से काट दो, ये चार आ गया और ये पच्चीस, तो यहाँ से निकल कर ये आ गया चार बटे पच्चीस। मैंने आपको पढ़ाते वक्त बताया था नीचे वाली संख्या हमेशा ओरिजिनल नंबर होती है, समझ रहे हो, नीचे वाली हमेशा मूल संख्या यानी ओरिजिनल नंबर, यानी संख्या हमारी पच्चीस रही होगी, पच्चीस का सोलह परसेंट बढ़ा दिया गया तो चार और बढ़ गई, यानी टोटल मिलाकर संख्या मेरे पास कितनी हो गई। पहले इस बात को बहुत गौर से समझिएगा। पहले मेरे पास संख्या पच्चीस रही होगी, उसके बाद मुझसे सोलह परसेंट बढ़ा दिया गया, सोलह परसेंट बढ़ाया गया तो ये संख्या चार और बढ़ गई, यानी पच्चीस का सोलह परसेंट चार है तो संख्या पच्चीस पहले थी, चार बढ़ गई, संख्या उनतीस हो गई। क्वेश्चन में कितना कह रहा, एक हजार नौ सौ चौदह हो गई, यानी उनतीस यूनिट की वैल्यू क्या है, यानी उनतीस यूनिट की वैल्यू है एक हजार नौ सौ चौदह। कितनी, एक हजार नौ सौ चौदह। यहां से हम एक यूनिट की वैल्यू निकाल लें तो ये उन्नीस सौ चौदह बटे में उनतीस हो जाएगा। हमको निकालना क्या है, यह संख्या यानी मूल नंबर जो रहा होगा, मेरे पास मूल नंबर क्या था पच्चीस, यानी इंटू पच्चीस कर दो, सिंपल सी बात, आपके पास आंसर आ जाएगा। अब उनतीस से इसको काट लो, कटेगा कुछ, पांच बार जाएगा, पन्नो पैंतालीस के पांच और पांच दूनी दस, चार चौदह, नहीं और चला जाएगा मेरे हिसाब से, छः निमा चौवन के चार और छः दूनी बारह, पाँच सत्रह, ठीक है, छः बार चला जाएगा, और फिर से छः निम्मा चार, हाँ फिर से छः बार चला जाएगा। तो यानी आपको मल्टीप्लाई करना है पच्चीस इंटू में छाछठ। अब देखो ये थोड़ा सा स्मार्ट तरीका फिर से, पच्चीस छक्का डेढ़ सौ यानी जीरो यूनिट डिजिट आएगी, जीरो सब में है, मेरा काम बना नहीं, मेरा काम बना नहीं। पच्चीस छक्के डेढ़ सौ, पंद्रह आ गया, पच्चीस छक्के डेढ़ सौ और पंद्रह जोड़ लो जरा, डेढ़ सौ और पंद्रह जोड़ोगे तो एक सौ पैंसठ होता है, यानी अपना उत्तर क्या हो जाएगा सोलह सौ पचास। यही आपके प्रश्न का क्या है, करेक्ट उत्तर है। Option number B is the right answer. बोलो किसी को कोई डाउट, इस वाले कंसेप्ट में कोई डाउट हो या यहां कंसेप्ट में कोई डाउट हो तो जल्दी प्लीज कमेंट करें, वरना मैं आगे बढ़ूं। जल्दी से फास्ट, जल्दी से फास्ट उत्तर करें सभी साथी। चलिए किसी को कोई डाउट नहीं तो आ जाते हैं अगले प्रश्न पर। यह रहा आपकी स्क्रीन पर अगला प्रश्न, जल्दी से बनाइएगा सभी साथी। वेरी गुड, नमस्कार जी सभी साथियों को, और एक बार क्लास को शेयर कर दें आप सभी साथी, लाइक जरूर करें वीडियो को, वीडियो को शेयर जरूर करें। जल्दी से बताएं, जब किसी संख्या को दो सौ सोलह से बढ़ाया जाता है तो यह संख्या, तो यह संख्या जो होती है वो जो पहले संख्या रहती है वो स्वयं की एक सौ चालीस परसेंट हो जाती है। तो वह संख्या ज्ञात करो, आपको बताना है। बड़ा सिंपल सा सवाल है। सिंपल सा ये भी सवाल है भाई, कोशिश तुम लोग करते नहीं हो, सोचते हो कि वही बता दूं, क्यों ये तो सोचते हो। बताओ भाई, कुछ लोग ए उत्तर दे रहे हैं, आई होप ए उत्तर करेक्ट है। जो लोग ए बता रहे हैं उनका उत्तर बिल्कुल करेक्ट है। देखो संख्या जो किसी संख्या को 216 से बढ़ाया गया, यानी 216 बढ़ाया गया, तो यह स्वयं की 140 परसेंट हो जाती है। यानी संख्या क्या, संख्या पहले 100 परसेंट रही होगी, मेरी बात को बहुत गौर से समझना, फिर ये 40 परसेंट बढ़ाया गया तो कितनी होगी, 216 से 40 परसेंट बढ़ाया गया, यानी 40 परसेंट की वैल्यू क्या है, 216 है। कितनी है, 40 परसेंट की वैल्यू 216 है। अगर मैं आपसे पूछूँ 10 परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, कोई बताएगा? ध्यान से समझना, 40 परसेंट की वैल्यू 216 है तो 10 परसेंट की वैल्यू चौवन हो जाएगी। अब आप निकाल लीजिएगा। अगर मैं आपसे पूछूँ 10 परसेंट कितना हो जाएगा, तो 10 परसेंट हो जाएगा 54। हमको बताना क्या है, संख्या, मूल संख्या, यानी ये मूल संख्या मैंने कहा था, मूल संख्या हमारी कितनी रही होगी, ओरिजिनल नंबर हमारा ये रहा होगा, यानी जब 10 परसेंट पाँच चालीस है, चौवन है, तो 100 परसेंट कितना होगा, यानी 100 परसेंट पाँच सौ चालीस होगा। अरे बोलो हाँ या ना। अगर ये एक परसेंट होता तो चौवन सौ हो जाता, दस परसेंट है तो एक जीरो उड़ा देगा और पाँच सौ चालीस हो जाएगा। ये देखो अपना उत्तर है। बोलो क्या सवाल में कुछ था? आई होप, मुझे तो लगता कि पेन चलाने की जरूरत भी नहीं थी, मुझे तो यही लगता है कि पेन चलाने की जरूरत नहीं थी। क्या थी बताइए जल्दी से। मुझे तो नहीं लगता कि आपको पेन चलाने की भी जरूरत थी, बताइए भाई। हम्म, है कोई डाउट किसी को? डाउट हो तो बताइए भाई। चलिए, किसी को कोई डाउट नहीं तो आ जाते हैं अगले प्रश्न पर। ये रहा आपकी स्क्रीन पर अगला प्रश्न, बेहतरीन सवाल है, बताइएगा जल्दी से, जल्दी से बनाइएगा भाई। यदि किसी संख्या का, ये सवाल थोड़ा सा टफ पड़ेगा, अट्ठावन से एक बटे तीन परसेंट, बाकी टफ नहीं पड़ेगा। जिसने मेरी Percentage की बेसिक क्लासेस देखी है उसको कुछ नहीं टफ पड़ेगा। बनाइए जल्दी से। यदि किसी संख्या का अट्ठावन से एक बटे तीन परसेंट संख्या से घटाया जाता है तो हमें 640 मिलता है। अच्छा, मतलब कोई एक संख्या है, मान लिया एक्स है, उससे अट्ठावन से ही एक बटे तीन परसेंट घटा दिया गया तो जो संख्या हमें प्राप्त हुई वो 640 है। क्वेश्चन ये कह रहा, तो कह रहा मूल संख्या जो हमारी ये एक्स वाली संख्या रही होगी, इसका, इस संख्या का 131 सही एक बटे चार परसेंट कितना होगा। सवाल सिंपल है, कोशिश करो बन जाएगा। सवाल सिंपल है, कोशिश करोगे तो जरूर बनेगा, अगर कोशिश नहीं करोगे तो बिल्कुल नहीं बनेगा। मैंने पहले भी कहा इस बात को, मैंने सवाल को बहुत अच्छे से डिस्क्राइब कर दिया कि आपको करना कैसे है।
नमस्कार जी, नमस्कार। देखो नमस्कार नमस्कार तो होता रहेगा, आप लोग बस उत्तर करते रहो। मेरा मतलब है कि उत्तर बताते रहें, प्रश्न का उत्तर क्या होगा, प्रश्न का उत्तर क्या होगा ये बताइएगा। देखिए अब कहानी यही फंसती ना, इसीलिए मैंने पहली क्लास आप लोग को बहुत ढंग से पढ़ाई थी, आज नहीं पढ़ाई थी कोई, मैं अब आज की बात नहीं बोल रहा हूँ, बहुत पहले चीजें मैं पढ़ा चुका हूँ। Percentage की बेसिक क्लास एक एक बार नहीं दो दो बार पढ़ाया, और जिनको और बेहतर ढंग से पढ़ना इन चीजों को वो मेरा प्लस कोर्स ले सकते हैं, ले सकते हैं। प्लस कोर्स में मैंने और बेहतर ढंग से बताया है। देखो अट्ठावन सही एक बटे तीन परसेंट, अब इसकी फ्रैक्शन वैल्यू आपको आती नहीं होगी, अरे नहीं आती तो मैंने बताया था कि तोड़ दो, पचास परसेंट प्लस आठ सही एक बटे तीन परसेंट। अब आठ सही एक बटे तीन परसेंट तो आती होगी, अगर नहीं आती तो फिर मैथ छोड़ दीजिए। पचास परसेंट का मतलब होता है एक बटे दो, और आठ से ही एक बटे तीन परसेंट मैंने आपको रटाया था कि एक बटे बारह होता है। कितना होता है? एक बटे बारह। तो एक बटे दो प्लस एक बटे बारह मिलकर क्या हो जाएगा, ये बन जाएंगे सात बटे बारह। तो हमारी इसकी तो फ्रैक्शन वैल्यू हमें मिल गई, ये याद रखिएगा, सात बटे बारह मिल गई। अब कहानी फंसती है कि सर हम इसकी फ्रैक्शन वैल्यू कैसे लें, अरे आ जाएगी इसकी भी, थोड़ा सा दिमाग लगाते हैं। ये लिखा हुआ है एक सौ इकतीस सही एक बटे चार परसेंट, मैंने कहा था तोड़ना सीखो, सौ परसेंट और प्लस इकतीस सही एक बटे चार परसेंट, इकतीस सही एक बटे चार परसेंट, पता एक बटे चार परसेंट, इकतीस सही एक बटे चार परसेंट, ये पांच बटे सोलह लिखा है। एक बटे सोलह आपको रटवाया था, नहीं याद है तो ये पांच बटे सोलह लिखा है, ठीक है, क्योंकि ये पांच गुना लिखा है, एक बटे छह का पांच गुना लिखा, छह पंचे तीस, और सौ परसेंट का मतलब एक, तो यहां से ये एक प्लस पांच बटे सोलह, तो ये कितना आ जाएगा, सोलह इक्कम सोलह, सोलह पांच इक्कीस बटे सोलह। देखो ये भी फ्रैक्शन वैल्यू आ गई। अब सवाल आसान बन गया, क्या अब सवाल आसानी से बन जाएगा, अगर ये चीज आप कर पाते तो आसानी से बन जाता। अब सवाल को समझो, अब सवाल को समझ लो, क्या सवाल पूछ रहा हमसे। देखो सवाल पूछ रहा था किसी संख्या का अट्ठावन से एक बटे तीन परसेंट उस संख्या से घटाया जाता है, यानी हमने आपको क्या बताया, संख्या हमारी बारह रही होगी, क्या ये हमारी मूल संख्या रही होगी, क्या रही होगी, ये हमारी मूल संख्या रही होगी। इसमें से अट्ठावन से एक बटे तीन परसेंट घटा दिया गया तो संख्या सात आ गई। कितनी आ गई? संख्या सात, यानी कितना कम हो गया, पांच कम हो गया। क्वेश्चन में कितना कह रहा हमें मिलता है, 640, यानी पांच यूनिट की वैल्यू क्या है, 640। क्या है? 640। तो एक यूनिट की वैल्यू क्या होगी? 128। कितनी होगी? 128। हमसे पूछा क्या है, पहले तो हम मूल संख्या निकालें कि 12 हमारी कितनी रही होगी, यानी 12 यूनिट की वैल्यू निकालने के लिए हम क्या करेंगे, इंटू बारह कर देंगे, करेंगे इंटू बारह। अब इंटू बारह कर देंगे तो हमें मूल संख्या मिल जाएगी। हमको बताना है उस मूल संख्या का 131 सही एक बटे चार परसेंट, यानी इक्कीस बटे सोलह बताना है। कितना बताना है? इक्कीस बटे सोलह। सवाल खत्म। सोलह अट्ठे एक सौ अट्ठाईस, बारह अट्ठे छियानवे और इंटू इक्कीस, यूनिट डिजिट छह आएगी। किसी में यूनिट डिजिट छह नहीं है, किसी में यूनिट डिजिट छह नहीं है। हमें ज्यादा हीरो बनने की जरूरत नहीं है, हमें सिर्फ आंसर निकालना है। आंसर वहां गोले फिल करना है, ऐसे फिल करते हो ना वहां, या फिर अब अब तो ऑनलाइन पेपर है तो टिक करना है। तो बस हमें आंसर निकाल के, उनको ये पूरा फंडा नहीं बताना है मुझे कि ये कहां से आया ये काम, उनको 2016 आंसर से मतलब है, ठीक है। क्या 2016 के आंसर से मतलब है और किसी सी चीज से मतलब नहीं है। तो आपने देखा एक, एक और छह और छह यूनिट डिजिट छह आएगी, बस काम खत्म। अगर मैच कर जाती तो हम और मल्टीप्लाई करके देख लेते, और मैच करती तो फिर पूरा करके देख लेते, फिर तो हमारी मजबूरी थी, ठीक है। तो जल्दी से कमेंट करके बताइए किसी को कोई डाउट किसी भी कंसेप्ट में, एनी कंसेप्ट में बताओ भाई, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताइए, किसी को भी कोई डाउट हो तो जल्दी से बोलिएगा। नमस्कार जी, वीडियो को लाइक करके भाई आप लोग शेयर नहीं कर रहे हो, प्लीज वीडियो को लाइक करके वीडियो को और शेयर कर दें। चलिए, किसी को कोई डाउट नहीं तो आ जाइए अगले प्रश्न पर। Two numbers are less than a third number by thirty percent and thirty seven percent respectively. The percent by which the second number is less than the first is. दो संख्याएं क्रमशः तीसरी संख्या से 30% और 37% कम है, वह प्रतिशत इसके अनुसार दूसरी संख्या पहले की तुलना में कम है। बड़ा सिंपल सा सवाल है, बनाओ भाई, बनाओ भाई, बताओ जल्दी जल्दी से बताओ उत्तर क्या होगा, जल्दी से बताइए क्या होगा उत्तर।
चलिए देखिए, सिंपल सी बात है, दो संख्याएं हैं, तीसरी जो तीसरी संख्या उससे 30% और 37% कम है, वह प्रतिशत जिसके अनुसार दूसरी संख्या पहले की तुलना में कम है। यानी संख्याएं हमारे पास कितनी है, फर्स्ट, सेकंड और ये थर्ड, यानी हम मान लेते हैं तीसरी संख्या हमारे पास 100 है। क्या है, तीसरी संख्या हमारे पास 100 है। तो कह रहा जो पहली है वो 30% कम है, यानी 100 से अगर 30% कम है तो 70 होगी, और जो दूसरी है वो 37% कम है, यानी ये 63 होगी। बोलो यहां तक किसी को कोई डाउट? जल्दी से मैं कमेंट ले लेता हूं आप लोगों के। यहां तक किसी को भी कोई डाउट हो तो एक बार बोलिएगा, जल्दी से एक बार बोलिएगा। है किसी को कोई डाउट? नहीं डाउट। चलिए देखिए, अब ये तो आपको बता दिया गया कि ये ये इतनी इतनी कम है, लेकिन कह रहा कि वह संख्या दूसरी संख्या पहले की तुलना में कितनी कम है, तो पहली संख्या कितनी 70, दूसरी कितनी 63, कितना कम, 7 का अंतर। कितना अंतर, 7 का अंतर। और कहां से 7 का अंतर, 70 से 7, 70 से 7 कम, यानी परसेंट चाहिए 100 लगा दो, 0 से 0 काट दो, 7 से 7 काट दो, और ये 10% आपका परम सत्य जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। यानी जो दूसरी संख्या है वो पहले से 10% कम है। कितनी कम है, 10% कम है। तो ये चीजें, और अगर पहली से, ये तो बता ही दिया गया तीसरी से कितना कम है, और ये सब बता दिया गया, यानी पहली और दूसरी अगर पूछा जाए तो 10% कम है। ठीक है, सिंपल सा लॉजिक था। बताओ किसी को कोई डाउट, एनीवन डाउट, किसी को भी कोई डाउट हो तो जल्दी से कमेंट करके बताइए भाई। किसी को भी कोई डाउट है तो एक बार जल्दी से कमेंट करके बताइएगा। <coughs> है किसी को कोई डाउट? बताओ भाई, है किसी को कोई डाउट? नहीं है। चलें चलें फिर आ जाएं अगले प्रश्न पर। ये रहा आपकी स्क्रीन पर अगला प्रश्न, बड़ा सुंदर सा सवाल है, जल्दी से बताइए भाई क्या होगा उत्तर आपका, प्रश्न का उत्तर क्या होगा जल्दी से बताएं भाई।
कह रहा कि ए बी से 28 परसेंट अधिक है और सी ए और बी के योग से 25 परसेंट कम है। क्या सवाल है? तो सी ए से कितने प्रतिशत अधिक होगा? एक दशमलव पूर्णांक के निकटतम तक आपको आंसर बताना है। बड़ा लॉजिकल सवाल है, अगर थोड़ा सा माइंड का यूज करोगे तो ही बात बनेगी, और माइंड वाइंड का यूज नहीं करोगे तो बात नहीं बनेगी। ये देख लीजिएगा आप। बताइए भाई जल्दी से। तीन है ए बी सी, ये ए, ये बी और ये सी, यानी मान लेते हैं हम पहले जो दूसरी संख्या वो सौ रही होगी तो 28 परसेंट ज्यादा है कौन सी, पहली, यानी पहली संख्या 128 रही होगी। अब कह रहा तीसरी संख्या पहली और दूसरी यानी ए और बी के योग से 25 परसेंट कम है, यानी 25 परसेंट कम है तो यानी रही कितनी है 75 परसेंट, और इन दोनों का योग कितना है, इन दोनों का योग है 228। अगर 25 परसेंट कम है तो संख्या कितनी रही होगी 75 परसेंट, यानी 75 परसेंट का मतलब तीन बटे चार। कितना? 75 परसेंट का मतलब तीन बटे चार, यानी तीन बटे चार इसका निकाल दो 228 का, इसका 228 का चार से काट दो, चार पंचे बीस और चार सत्ते अट्ठाईस, सत्तावन इंटू तीन एक सौ इकहत्तर होता है। कितना होता है? एक सौ इकहत्तर, यानी ये वाली संख्या हमारी एक सौ इकहत्तर रही होगी। अरे बोलो, किसी को कोई डाउट? किसी को कोई डाउट हो तो जल्दी से बोलिएगा। अब नहीं डाउट, यहां तक अगर डाउट है तो जल्दी से कमेंट करके बताओ भाई। अगर यहां तक कोई डाउट है तो जल्दी से कमेंट करके बताइए, फास्ट कमेंट करके बताएं भाई। है किसी को कोई डाउट? नहीं है। चलिए अब देखो आगे कह रहा सी ए से कितने परसेंट ज्यादा है, सी ए से कितने परसेंट ज्यादा है, पहले तो निकाल लो कितनी ज्यादा है, तो 128 से 171, दो तीस और 40 उधर से तीन तैतालीस, 43 ज्यादा है। कितना ज्यादा? 43 ज्यादा। कहां से 43 ज्यादा? 128 से। कितना? 128 से। 43 बटे में 128 और इंटू में 100। अब देखो ये तो आपको काटा पीटी करनी पड़ेगी। अब आप कहोगे सब चीजें इजी बना दो तो हर चीज इजी नहीं बन सकती है, आप देख लीजिए। अब आपको मैं थोड़ा सा इसका करने का तरीका बता देता हूं। अगर आप 43 को 40 मान लो, अप्रॉक्सीमेट में आंसर पूछा है इसलिए मैं बता रहा हूं, डेसिमल प्लेस में आंसर पूछा इसलिए मैं आगे पीछे थोड़ा कर रहा हूं। इसको अगर मैं पूरा पूरा 130 मान लूं इसको अगर 130 मान लूं और ये 100 हो जाए, इसको अगर 130 ले लें और ये 100 हो जाए तो ये जीरो से जीरो कट जाएगा। अगर यहां पर 12 होता, अगर यहां पर 12 होता तो ये चार ते ही कट जाता, और 100 बटे तीन का मतलब तैंतीस दशमलव तीन तीन होता है। कितना? तैंतीस दशमलव तीन तीन होता है। I hope इसी के प्राक्स थोड़ा सा इससे ज्यादा आंसर आएगा। क्या इससे थोड़ा सा ज्यादा आंसर आएगा? यानी मेरे हिसाब से देखो ये तो उत्तर होगा नहीं, इतना ज्यादा उत्तर आएगा नहीं, इतना ज्यादा उत्तर आएगा नहीं। अब हमने अगर इसको कम किया तो इसको दो बढ़ाया भी, तो यहां पर बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, यानी मेरे हिसाब से यही आपका उत्तर होगा। ये मैंने कहा ना थोड़ा सा ये ज्यादा होगा इधर वाला, तो थोड़ा सा ज्यादा में और कोई उत्तर है नहीं, बत्तीस दशमलव होगा नहीं, उत्तर तैंतीस दशमलव तीन तीन ही के आगे थोड़ा सा ज्यादा होगा, यानी यही एक ऑप्शन है। तो ये देखो ये तरीका लॉजिक आप कब लगा पाओगे, जब आपकी खूब प्रैक्टिस होगी और मतलब ना सवालों पे आपकी एक तरीके से कहते हैं महारत हासिल होगी, क्या आप इतनी चीज समझ पाते हैं कि इसको इतना ज्यादा कर लें इसको, बाकी अगर नहीं कर पाते हैं, बहुत बेसिक जानना चाहते हैं तो इसी को आप काटा पीटी करें। क्या करें, इसी को काटे पीटी, कोई और लॉजिक नहीं है इसको बनाने का, ये मैं रियल में बता दूं, कोई और लॉजिक नहीं है कि आप अंदाजा लगा पाए। तो अंदाजा लगाने का मतलब यही है कि मैंने कहा यहाँ बारह होता तो चार तीन बारह काट देते और ये तैंतीस दशमलव तीन तीन के आसपास आ जाता, यानी हमने थोड़ा सा इसको कम किया, यानी उत्तर हमारा थोड़ा ज्यादा आएगा, बत्तीस होगा नहीं, ये भी कट कर दो, इतने ज्यादा तो होंगे नहीं और इतना कम नहीं होगा, यानी उत्तर हमारा यही होगा। फिर से मैं कह रहा हूं, अगर ये लॉजिक किसी को नहीं पसंद आता तो आप प्लीज इस लॉजिक को ज्वाइन करें, ठीक है, आप प्लीज इस लॉजिक को ज्वाइन करें। तैतालीस सौ पटे में एक सौ अट्ठाईस कर लें, इसको काटे पीटे आपका उत्तर यही मिलेगा, ठीक है, क्या आपका प्रश्न का उत्तर जो होगा यही मिलेगा, ठीक है। चलिए आ जाइए अगले प्रश्न पर, ये रहा आपकी स्क्रीन पर, बनाइए भाई। किसी संख्या का 60% संख्या के 20% से 120 अधिक है तो संख्या का 28% संख्या के तैंतीस से एक बटे तीन परसेंट से कम है। बताइए, बढ़िया सवाल है भाई ये तो, ये तो अच्छा सवाल है, ये तो विदाउट पेन कॉपी के सवाल हो जाना चाहिए। और जो भी साथी नए क्लास में आ रहे हैं प्लीज वीडियो को लाइक करके वीडियो को शेयर करते रहें। जो भी साथी नए आ रहे हैं प्लीज वीडियो को लाइक करके वीडियो को शेयर जरूर करते रहें, जितने भी साथी नए आ रहे हैं मेरे। बताइए जल्दी से, किसी को कोई डाउट हो तो भी बोलिएगा जल्दी से फास्ट।
बताइए भाई जल्दी से। सबके उत्तर नहीं आते भाई, सब अच्छा इंतजार किया करते हैं, क्यों कि कौन कब बताए तो हम भी बताएं, क्यों? ये भी सही है, जब कुछ लोग उत्तर दें तो भी तो आप करोगे, वरना ऐसे कैसे। यदि किसी संख्या का 60% संख्या के 20% से 120 अधिक है तो संख्या का 28% संख्या के 33 से 1/3% से कम है। तो आपसे संख्या पूछ रहा है भाई, देखो कह रहा कि संख्या का 60% यानी संख्या का 60% 20% से 120 अधिक है, यानी 60% और 20% में अंतर कितने का है? इन्हीं दोनों में तो कह रहा कि संख्या का 60% संख्या के 20% से 120 ज्यादा है, यानी इन दोनों का अंतर क्या है? 120। तो इन दोनों में अंतर कितने का, इन दोनों में अंतर कितने का? 40% का, यानी 40% की वैल्यू क्या है? 120 है। 1% की वैल्यू क्या होगी? आप कहोगे 3 होगी, बोलो हाँ या ना, होगी 3 होगी कि नहीं? आप बोलो होगी 3 या नहीं होगी। और 33 सही 1/3% का मतलब क्या है? देखो अब देखो आगे करा तो संख्या का 28% संख्या के 33 सही 1/3% से कम है, यानी 33 सही 1/3% और माइनस 28%, तो ये कितना आ जाएगा? दोनों को घटाओगे तो 28 5 33, 5 सही 1/3% यानी 16/3%, यानी कितना अपने को चाहिए कितना? 16 सही 16/3%, एक बता रही 3 को तो 16/3% कितने को बताएगी? 16 को बताएगी। सिंपल सही देखो उत्तर था। इस सवाल में मुझे लगता है सवाल, अब ये सवाल कैसा था? सवाल समझने के योग्य था। अगर आप सवाल को समझ पा रहे हो तो ही बना पाओगे, सवाल अगर आसानी से नहीं समझ में आ रहा तो बना नहीं पाओगे। फिर से समझो, सवाल कह रहा था किसी संख्या का 60% संख्या के 20%, यानी कोई एक्स नंबर रहा हो इसका 60% और फिर जो निकले उस संख्या का 20%, जो दोनों का अंतर है वो 120 अधिक है। इन इसका जो निकला और जो इसका निकला, इस x का 60% और इसी x का 20%, तो जो दोनों नंबर मुझे मिले वो दोनों नंबर का अंतर 120 है। तो यही मैंने किया, 60 और 20 का अंतर 40 है, 40% का मतलब 120, तो एक का मतलब 3। फिर कह रहा संख्या का 33 सही 1/3% संख्या के 28%, यानी दोनों का अंतर फिर से पूछ रहा, तो दोनों का अंतर 16/3%, एक बता रही 3 को तो 16/3 कितने को बताएगी? 3 से 3 कट जाएगा, 16 को बताएगी। आई होप अब समझ में आ गया होगा। फिर से अपने आप से ट्राई करना, जरूर समझ में आएगा। चलिए आ जाइए अगले प्रश्न पर, ये रहा आपकी स्क्रीन पर।
इसको बनाइएगा, बताइए जल्दी से। यदि किसी संख्या के 427.27 को स्वयं के एक तिहाई के साथ जोड़ा जाता है और यह संख्या बारह हजार नौ सौ बीस हो जाती है तो मूल संख्या का 20%। अच्छा, सवाल तो सिंपल था, करो कहानी बनाओ। देखो देखो अब फिर से कहोगे सर इसका फ्रैक्शन कैसे निकालें, आप तो ला के रख देते हो। अरे बताया भी है मैंने, मैंने बताया भी है इन चीजों को। इसको तोड़ो, 400% और प्लस सत्ताईस दशमलव सत्ताईस परसेंट। अब आप कहोगे इतना सर हमको याद कहाँ रहता, चार सौ परसेंट का मतलब एक, दो सौ परसेंट का मतलब दो, यानी चार सौ परसेंट का मतलब कितना, चार, और सत्ताईस दशमलव सत्ताईस का मतलब होता है एक बटे में ग्यारह। क्या होता है, एक बटे में ग्यारह। तो एक <clears throat> ये कितना यहां से निकल के आ जाएगा, एक नहीं नहीं एक बटे ग्यारह, तो ये कितना गुना लिखा है, ये तीन गुना लिखा है, है ना। नौ सही एक बटे ग्यारह का कितना गुना लिखा है, तीन गुना लिखा है, यानी ये तीन बटे ग्यारह आ जाएगा। ये तीन बटे ग्यारह तो ग्यारह चौको चवालीस और चवालीस तीन सैंतालीस बटे ग्यारह। इसकी जो फ्रैक्शन वैल्यू आ गई वो आ गई सैंतालीस बटे ग्यारह। अब सवाल आसानी से बन जाएगा। मान लिया मेरे पास कोई संख्या है, अब हम फिर से देखो आपसे कहते हैं कोई ऐसी संख्या मान लो आप जो ग्यारह से डिविजिबल हो, आप चाहे चवालीस मान लो, आप चाहे छाछठ मान लो, मतलब ये है मेरा कि ग्यारह से वो डिविजिबल होनी चाहिए। क्या ग्यारह से डिवाइड होनी चाहिए। हम मान लेते हैं मेरे पास संख्या जो रही होगी, लेट संख्या तैतीस रही होगी, मान लिया। पहले कह रहा कि संख्या का सैंतालीस बटे ग्यारह, सैंतालीस बटे ग्यारह निकालोगे तो ग्यारह ते तैतीस और सैंतालीस इंटू तीन एक सौ एक सौ इकतालीस आ जाएगा। कितना आ जाएगा? एक सौ इकतालीस। फिर कह रहा इसी संख्या का एक बटे तीन निकालने, अगर तैतीस का एक बटे तीन निकालोगे कितना आ जाएगा? तैतीस का एक बटे तीन निकालोगे तो ग्यारह आ जाएगा। कितना आ जाएगा? ग्यारह। यानी एक सौ इकतालीस प्लस ग्यारह जोड़ोगे दोनों को तो कितना आ जाएगा? ये आ जाएगा एक सौ बावन। ये संख्या कितनी है? बारह हजार नौ सौ बीस, यानी एक सौ एक सौ बावन यूनिट की वैल्यू बारह हजार नौ सौ बीस है। आपको बताना है एक यूनिट की वैल्यू कितनी बतानी है, एक यूनिट की वैल्यू। तो बारह हजार नौ सौ बीस और बटे में एक सौ बावन, कितना बटे में एक सौ बावन। एक सौ बावन को इससे काटोगे तो ये पचासी टाइम जाएगा, एटी फाइव टाइम। देख लेते हैं एक बार, आठ बार अगर पहले ले गए तो आठ दूनी सोलह के छः और आठ पाँच चालीस एक इकतालीस के एक और आठ एक कम आठ चार बारह, तो इधर बच गया तो पाँच से जाएगा पाँच दूनी दस के जीरो और पचम पच्चीस एक छब्बीस के छः पाँच एक, हाँ ठीक है, पचासी टाइम जाएगा, यानी एक यूनिट की वैल्यू पचासी आ गई। कितनी आ गई? पचासी। हमसे पूछा क्या है कि उसी मूल संख्या का बीस परसेंट ज्ञात करें। कितना ज्ञात करें? हमने मूल संख्या माना क्या था? हमने मूल संख्या अभी अभी उत्तर नहीं आ गया, मूल संख्या हमने माना था तैतीस, यानी हम पहले मूल संख्या निकालें। मूल संख्या का मतलब ओरिजिनल नंबर, तो यानी ये कितना पचासी इंटू में तैतीस। अब इसका बीस परसेंट, तो बीस परसेंट का मतलब कितना एक बटे पाँच, तो ये इंटू में एक बटे पाँच, तो ये पाँच से काटो कटेगा, सत्रह बार चला जाएगा, सत्रह तो इक्यावन यूनिट डिजिट एक आएगी, यानी पाँच सौ इकसठ आपके सवाल का करेक्ट उत्तर है। बोलो किसी को डाउट हो तो समझाऊं दोबारा से, जल्दी से बोलो, किसी को कोई डाउट हो तो दोबारा से समझाऊं, है कोई डाउट? नहीं है डाउट? चलिए अगले प्रश्न पर आ जाइए। ये प्रश्न बड़ा बेहतरीन है, इसको छोड़ दीजिए, इसको मैं बाद में आपको कराऊंगा। अगले प्रश्न पर आइए, इसको बनाइए, ये बनाइए, ये अच्छा प्रश्न है, ये अच्छा है, इसको बनाइएगा एक बार, ट्राई करिए। ये तो आपसे बन जाना चाहिए भाई, इस इस तरह के प्रश्नों में तो कुछ है ही नहीं।
ए की आय, ए की आय यहां पर होना चाहिए बी की आय से, देखिएगा हिंदी में गलत लिखा है थोड़ा सा सही करिएगा। ए की आय बी की आय से 24 परसेंट अधिक है, तो बी की आय ए की आय से कितने परसेंट कम है भाई? सिंपल सा सवाल था, 24 परसेंट कम है। बताओ भाई जल्दी से, क्या सवाल की कहानी बनेगी, कुछ तो बनाओ भाई। 24 परसेंट का मतलब कितना? अब आप कहोगे सर सबसे पहले तो 24 परसेंट का मतलब ही निकालना बड़ा कठिन है। अरे फ्रैक्शन निकाल लो, चौबीस बटे हंड्रेड, कितने से काट दे, चार से काट दे, चार छंग चौबीस और ये पच्चीस, यानी हमारी संख्या ए की आय बी की आय से चौबीस परसेंट ज्यादा, यानी बी की आय पच्चीस है और पच्चीस से चौबीस परसेंट ज्यादा यानी कितना, पच्चीस का चौबीस परसेंट कितना, छह, यानी जो ए की आय है वो कितनी है, इकतीस है, और बी की कितनी है, पच्चीस है। बस कहानी बन गई, कहानी सवाल की बन गई भाई। ये इकतीस है महाराज, इनके पास आय और इनके पास महाराज जी के पास पच्चीस है, दोनों में अंतर कितने का, छह का अंतर। क्वेश्चन में यही पूछा है कि कितने का अंतर है, छह का अंतर कहां से, इकतीस से, और परसेंट लगा दो इंटू हंड्रेड, और यही सामने उत्तर रखा है, कुछ काटा पीटी नहीं करना है। छह सौ बटे इकतीस परसेंट कहाँ है उत्तर, ये देखो। इस सवाल में कुछ भी नहीं था, इस सवाल में कुछ भी नहीं था, आपको 10 से 15 सेकंड लेने थे, सवाल का उत्तर दे देना चाहिए था, लेकिन आप लोगों ने, कुछ लोगों ने बताया भी डी, जिन्होंने डी बताया उनका उत्तर बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है, जिन्होंने भी डी बताया उनका उत्तर बिल्कुल करेक्ट है। नमस्कार जी, नमस्कार। जो साथी लेट आ रहे हैं प्लीज वीडियो को लाइक करके वीडियो को शेयर जरूर कर दें। चलिए आ जाइएगा अगले प्रश्न पर, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। यदि ए की आय बी से 45 परसेंट कम है तो ए तथा बी की कुल आय ए की आय से कितने परसेंट अधिक है, बताइए भाई जल्दी से। नमस्कार जी, आप लोग के कमेंट बीच बीच में सवाल पढ़ाते समय कमेंट नहीं देख पाता हूं, आप लोग टेंशन न लें, मैं बीच बीच में कमेंट देख लेता हूं आप लोगों के, डोंट, ठीक है, डोंट वरी, मैं बीच बीच में आप लोगों के कमेंट देख लेता हूं। अब बराबर आपसे प्रॉपर कमेंट नहीं देख सकता कि पढ़ाऊं फिर कमेंट देखूं, तो इसमें गड़बड़ होता रहता है। मैं बीच बीच में नीचे करके आप लोग आपस में बातें भी करने लगते हो, हाय हेलो खुद से करने लगते हो। अरे यूट्यूब पर कौन किसको जानते हो भाई, अपनी पढ़ाई में सवाल पे देखो, मैथ की क्लास में बातें नहीं करते हैं, अगर बातें करोगे तो फिर बातें ही करते रह जाओगे, ये सोच लीजिएगा आप। अगर आप बातें कर रहे हैं तो फिर बातें ही करते रह जाएंगे।
चलिए बिल्कुल जी बिल्कुल, बताइए इस सवाल को तो कम से कम बताइए भाई, ये भी नहीं बताएंगे, सारे हम ही बताते रहे हैं, कुछ तो तुम करो <clears throat> कि कुछ तुम भी नहीं करोगे, कुछ करो भाई, अब तुम ही को कुछ करना पड़ेगा। चलिए आइए देखते हैं, तुम लोगों से तो कुछ बनेगा नहीं बात। ए की आय बी से 45% कम है। अब आप कहोगे सर 45% का मतलब पहले बताओ कैसे निकालें। अरे निकाल लो भाई, ये 45 और बटे में 100 कर दो, 5 से काट लो, पन्ना 45 और ये पाँच दूनी दस, नौ बटे बीस बन गया, यानी 45% कम है, यानी हमारा बी कितना रहा होगा 20, 20 से ए कितना कम, 9 कम, यानी ए कितना, ए हमारा 11 है और बी वाले भाई साहब के पास 20 है। कितने का अंतर, 9 का अंतर ऊपर दिख ही रहा, लेकिन हमसे ये नहीं पूछा, हमसे पूछा ए तथा बी की कुल आय, ए तथा बी की कुल आय ए की आय से कितने परसेंट ज्यादा है, यानी इन दोनों की कुल आय कितनी है, इन दोनों की कुल आय कितनी है, बोलो भाई, इन दोनों की कुल आय कितनी है, 20 है, कुल आय ही तो 20 है, यानी इसकी 11 है और इसकी 20, तो यानी बी की, ए तथा बी की कुल आय ए की आय से कितने परसेंट ज्यादा है, यानी देखो ये बीस बटे ग्यारह बन जाएगा। अब हमको यही बताना है, बीस बटे ग्यारह की वैल्यू ही बतानी है। अब बीस बटे ग्यारह कितना है, बात कहानी आपको बनानी पड़ेगी। मैंने आपको सिखाया था इसको तोड़ना, इसको अगर सिंप्लीफाई करोगे तो ग्यारह एक कम ग्यारह और ये कितना बच जाएगा प्लस नौ बटे ग्यारह, ऐसा कुछ मैंने आपको करना सिखाया था। एक का मतलब मैंने ये भी बताया था सौ परसेंट होता है, दो का मतलब दो सौ परसेंट बताया था, और एक बटे ग्यारह निकाल लो तो ये नौ गुना लिखा है, यानी ये आपका आ जाएगा इक्यासी दशमलव इक्यासी परसेंट। तो टोटल हमारा जो उत्तर आ जाएगा वो एक सौ इक्यासी दशमलव इक्यासी परसेंट, यानी आपको कहीं दिया है, ये दिया है। ऑप्शन नंबर सी को जरा देखो, ऑप्शन नंबर बी को देखो, ठीक है, तो आपका उत्तर हो जाएगा option number C is the right answer. आइए चलते हैं अगले सवाल पर। इन सवालों में बहुत समय नहीं लगना चाहिए, इन सवालों में अगर समय लग रहा है तो मतलब आपकी कैलकुलेशन धीरे है, कैलकुलेशन पे वर्क करें आप। दो संख्याओं, दो संख्याओं में एक तीसरी संख्या से 90% और 75% कम है, पहली संख्या में कितने परसेंट की वृद्धि की जानी चाहिए ताकि वह दूसरी संख्या के बराबर हो जाए, ताकि वह दूसरी संख्या के बराबर हो जाए। बताओ भाई जल्दी से, सभी बताएं फास्ट।
जल्दी से बताइए भाई क्या होगा उत्तर। दो संख्याओं एक तीसरी संख्या से 90% और 75% कम है, पहली संख्या में कितने परसेंट की वृद्धि की जानी चाहिए ताकि वह दूसरी संख्या के बराबर हो जाए? बताओ भाई जल्दी से, फास्ट फास्ट उत्तर किया करो तुम लोग। अच्छा एक दूसरे का मैथ में भी इंतजार करते हो, चाहे हिंदी हो, किसी भी सब्जेक्ट में हो, सब इंतजार करते रहते हो कि चलो कोई बताए तो हम भी वही चेप देंगे। आए मैथ में ऐसा नहीं हो सकता, हो सकता दूसरा गलत बता रहा हो उत्तर, तो फिर फिर क्या करोगे? अगर दूसरा गलत बता रहा है फिर क्या करोगे? क्या उसका नकल मारोगी? चलो देखो, समझो सवाल को। तीन संख्याएं हैं, ए बी सी मान लेते हैं, चलो फर्स्ट सेकंड थर्ड मान लेते हैं। ये फर्स्ट और ये सेकंड और ये थर्ड। कह रहा कि तीसरी संख्या मान लेते हैं सौ है, तो कह रहा कि पचहत्तर परसेंट दूसरी कम है, यानी है कितनी? ये पच्चीस है। अगर तीसरी से पचहत्तर परसेंट दूसरी कम है यानी पच्चीस है, और जो पहली है वो नब्बे परसेंट कम है यानी ये दस है। अरे बोलो हाँ है ना। यहां तक आपको कहानी समझ में आ रही है? ये दस है, ये पच्चीस और ये सौ, ये पचहत्तर परसेंट कम है और नब्बे परसेंट कम है, सीधे सीधे दिख रहा। तो कह रहा कि पहली संख्या में कितने परसेंट की वृद्धि की जानी चाहिए ताकि वह दूसरी संख्या के बराबर हो जाए? कितनी कम है? कितनी कम है? पंद्रह कम है। कितनी कम है? पंद्रह कम है। कहां से पंद्रह कम है? पंद्रह कम है दस से। अरे बोलो हाँ या ना। यानी अगर दस से पंद्रह कम है तो ये पंद्रह बटे में दस और इंटू हंड्रेड कर लो, ये काट दो, यानी डेढ़ सौ परसेंट की वृद्धि करो तो हो जाएगा। अब देखो थोड़ा सा स्मार्ट, अब आपको ये सब करने की, इतना करने की जरूरत नहीं थी, ये जो आप कर रहे हो ना ये जरूरत नहीं थी। सीधा देखा दस से पच्चीस यानी पंद्रह का अंतर, और पंद्रह का अंतर कहां से? डेढ़ सौ से, यानी पंद्रह धाम का डेढ़ सौ, सीधे उत्तर। अब जब ये आपके दिमाग में अप्रोच होगी ना, तब आप तेजी से सवालों को बना पाओगे। अब आप सोचो कि हम ये सब करके देखें तो आप प्रश्न का उत्तर तो दे पाओगे, लेकिन आप जो भीड़, आपके साथ जो एग्जाम में भीड़ है उसी में शामिल रहोगे, उससे आगे नहीं निकल पाओगे। तो आपको कुछ सो यूनिक करना पड़ेगा ना। अगर कोई, कोई वैकेंसी आती है तो उसमें लाखों लोग फॉर्म भरते हैं और लाखों लोग पेपर भी देते हैं। उन लाखों लोगों में से आप कितना यूनिक करके आ रहे हो, एग्जामिनर नौकरी उसी को मिलती है जो कुछ उन लाखों लोगों में से यूनिक करके जाता है, ठीक है। तो आपको यूनिक करना है, ये तो सब कर रहे हैं, ये सब पढ़ा भी रहे हैं, लेकिन आपको ये पढ़ना नहीं है, ना ही ये करना है एग्जाम में। आपको थोड़ा सा माइंड में सवाल को करना है, तब आप भीड़ से निकल पाओगे। आप कहीं भी भीड़ में फंसे हो, निकलना है तो आपको कुछ यूनिक रास्ता ढूंढना पड़ेगा ना। तो यूनिक रास्ता ढूंढने के लिए कुछ तो कैलकुलेशन Maths में फास्ट करनी पड़ेगी ना। अगर कैलकुलेशन आपकी नहीं फास्ट है तो आपकी कहानी वही भीड़ में रुकी रहेगी, आप निकल नहीं पाओगे भीड़ से, ठीक है। तो इसलिए मोर देन प्रैक्टिस करें किस पर, कैलकुलेशन पर। जितना फास्ट आपकी कैलकुलेशन होगी, गुणा भाग जोड़ घटाना, ये तो जुबान पे होनी चाहिए। स्क्वायर क्यूब ये सब आपके जुबान पे होनी चाहिए 50 से 100 तक। मैं किसी दिन आपको स्क्वायर क्यूब ये सब निकालना सिखाऊंगा, कितनी जल्दी कितना फास्ट निकालते हैं, ठीक है। इसकी भी एक क्लास आपके पास आएगी, स्क्वायर ऑफ क्यूब निकालना भी मैं आपको समझाऊंगा, ठीक है। चलिए अगला सवाल ये, ए बी से 25% अधिक है, बी सी से 40% कम है, यदि सी डी से 30% अधिक है तो ए और डी से कितना परसेंट कम है? बताओ भाई, सुंदर सवाल है, बताओ भाई। इसको तो बनाओ कुछ, कुछ तो कहानी बनाओ भाई। इस सवाल को बताने से पहले आप काफी सारे लोग आ चुके हो, तो थोड़ा सा बैच और इसके बारे में जो बैचेस नए वगैरह आ रहे हैं उनके बारे में इंफॉर्मेशन दे देता हूं। और ये टेलीग्राम चैनल आप लोग देख लें, ठीक है, ये टेलीग्राम चैनल आप लोग देख लें, इस टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लें। आप गूगल पर जाकर सर्च कर लें T dot M E slash Akshay Patel R P S C underscore Unacademy, और ये अनअकैडमी का टेलीग्राम ऑफिशियल चैनल ज्वाइन कर लें। और ये मेरी हिंदी की क्लास साढ़े आठ बजे रेगुलर होती है, एक बजे अनअकैडमी लर्निंग ऐप पर स्पेशल क्लास होती है, वो R S mains paper four के लिए है, और जो तीन बजे क्लास होती है वो VDO Exam के लिए है। तो दोनों क्लासेस आपके लिए अनअकैडमी लर्निंग ऐप पर फ्री हैं, ठीक है। और अनअकैडमी लर्निंग ऐप को मोबाइल के प्ले स्टोर से डाउनलोड करें, अपना मोबाइल नंबर मेल आईडी डाल के रजिस्टर करें, फिर अपने गोल को सेलेक्ट करें। फिर गोल सेलेक्ट करने के बाद मेरी क्लास देखने के लिए आपको अक्षय फिफ्टी कोड का यूज करना होगा। ये आपके द्वारा कुछ भेजे गए मैसेजेस हैं जिन्होंने साथियों ने रीट में और आपको आर एस वगैरह में या फिर किसी में लेवल टू में लेवल वन में अच्छा स्कोर्स किया है, उन साथियों के ये सब हैं। और ये देखिए हेडमास्टर के एग्जाम में अच्छे मार्क्स इन्होंने लाए हैं।
और अनअकैडमी पर इस समय ऑफर भी चल रहा है, चौबीस महीने के साथ में तीन महीने का सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री मिल रहा है। और आरएस स्कॉलरशिप टेस्ट ये सुबह संडे को सुबह दस बजे होता है। इस टेस्ट को आप लोग दिया जरूर करो, जरूरी नहीं आपको स्कॉलरशिप मिले, बाकी आप कोशिश करें तो स्कॉलरशिप के रूप में आपको मिल ही रहा है, लेकिन आप इस टेस्ट में शामिल जरूर हुआ करें, भाग जरूर लिया करें। आपको अच्छे अच्छे, जब कोई टेस्ट होता ना तो जानते हो ना, उसमें टीचर्स अच्छे अच्छे क्वेश्चन का कलेक्शन करते हैं, तो आप जरूर जरूर जुड़ा करें इससे। ये देखो, ये जीतो अमेजन के वाउचर, शॉपिंग करो बढ़िया से, 20 मिनट में 20 सवाल के जवाब दो, शॉपिंग करो बढ़िया से। एवरी फ्राइडे और सैटरडे संडे है, तीन दिन है, फ्राइडे सैटरडे संडे, तो तीन दिन आप शॉपिंग करो बढ़िया बेहतरीन से। और ये वीडियो के लिए फ्री टेस्ट सीरीज बैच, और ये पुलिस कांस्टेबल के लिए फ्री टेस्ट सीरीज, और ये सेकंड ग्रेड टीचर के लिए फर्स्ट ग्रेड टीचर, ये फ्री टेस्ट सीरीज है, ये आप दीजिए, मन भर के दीजिए। और ये जैसे ही आप प्लस कोर्स को ज्वाइन करेंगे तो प्लस कोर्स के फीचर्स, टॉप एजुकेटर, पूरे syllabus का coverage, complete exam preparation, answer writing session, study material, live test, unlimited course के एक्सेस, रेगुलर डाउट सेशन, ये सारे फीचर्स आपको प्लस क्लास पे अवेलेबल होंगे। और ये सेकंड फर्स्ट ग्रेड टीचर के लिए बैच एक पंद्रह नवंबर से स्टार्ट हो चुका है, आप सभी साथी इसको एनरोल कर लें जो साथी RPSC फर्स्ट ग्रेड टीचर की तैयारी कर रहे हैं। और जो साथी जिनका प्री नहीं हुआ है वो अभी से लग जाएं। और ये प्रारंभिक तथा मुख्य परीक्षा दोनों का बैच एक साथ चल रहा है, अभी से तैयारी में जुट जाए, चौबीस नवंबर से ये स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। और ये विजयी भव RS mains answer writing batch, इसको भी प्लस वाले साथी इनरोल कर लें। और ये विजयी भव आरएस मेंस टेस्ट सीरीज 2021 की टाइमिंग है, दस नवंबर से तीस जनवरी तक है। ये ओनली प्लस सब्सक्राइबर के लिए है, तो ध्यान दीजिएगा, प्लस वाले इनरोल कर लें। और ये पेड टेस्ट सीरीज है प्लस वालों के लिए, ओनली प्लस के लिए, ग्राम सेवक के लिए और पुलिस के लिए, ठीक है, कांस्टेबल के लिए। और ये सेकंड ग्रेड टीचर, ये भी only available on plus only. और ये one subscription for all exam, यहां से किसी भी EXAMS की आप तैयारी कर सकते हैं। और आपको आपके बजट के अनुसार ये अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन प्लान दिए गए हैं, आप इस प्लान को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बस करना क्या होगा, मेरा कोड अक्षय फिफ्टी आपको अप्लाई करना होगा, टेन परसेंट का आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। क्या आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा अक्षय फिफ्टी कोड को यूज करने पर, ठीक है। तो आप इसको यूज करें, आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। और इस समय देखो कॉम्बो ऑफर भी चल रहा है, अगर जैसे कुछ साथी होते हैं कि अदर स्टेट के भी फॉर्म भरते हैं, तो आप RPSC को सब्सक्राइब करो, तीन अदर स्टेट कैटेगरी की प्लस क्लासेस, फ्री वाली नहीं, फ्री तो देखते ही देखते हो, प्लस क्लासेस मिल जाएंगे आपको बिल्कुल फ्री में, ठीक है। तो चलिए जो सवाल अपना लास्ट रह गया था उसको हम लोग जल्दी से बनाते हैं। ये सवाल है, बनाइए इस सवाल को, जल्दी से बनाइए भाई।
चले सवाल को बनाइएगा जल्दी से, फास्ट उत्तर करें सवाल को। ए बी से 25 परसेंट अधिक है और बी सी से 40 परसेंट कम है, यदि सी डी से 30 परसेंट अधिक है तो ए डी से कितने परसेंट कम है, बताइए। चले जी, सवाल बड़ा सिंपल सा था। ए, कितने लोग हैं, कितने साथी हैं, चार। देखो ए, अब मैं डायरेक्टली इसको करूंगा, 25 परसेंट का मतलब होता है एक बटे चार। अगर ए कितना है, पांच है, तो वो कितना है, एक ज्यादा, यानी एक का चार है ये, ठीक है, पच्चीस परसेंट ज्यादा है। और फिर कह रहा बी सी से, यानी बी सी का रेशियो इधर लिख लेता हूं, इनको बी सी का डायरेक्टली बना लेता हूं तो इधर आसान रहेगा ना। ये इसका जो रेशियो है ये पांच रेशियो में चार है, और बी सी से चालीस परसेंट ज्यादा, चालीस परसेंट का मतलब कितना होता है, दो बटे में पांच, चालीस परसेंट कम है सॉरी, यानी ये पांच है तो ये दो कम यानी तीन है, यानी बी और सी का रेशियो कितना है, तीन अनुपात में पांच है, तीन अनुपात पांच। सी और डी का, सी रेशियो डी, इसका मतलब होता है तीन बटे दस, यानी ये तेरह है तो ये दस है। सिंपल सी यही कहानी थी। देखो बी से बी कैंसिल और सी से सी कैंसिल, कहानी खत्म। ये पांच से पांच काट दो, कहानी खत्म। हमको मतलब सिर्फ किससे, ए और डी से ही पूछा है, तो ए और डी से मतलब रखें। तो यहां से ए और डी का रेशियो कितना आ जाएगा, ये तेरह तेरह क्रॉस मल्टीप्लाई काटना, सीधे सीधे ना काटने लगना, तुम लोग चूंकि बुद्धिमान ज्यादा हो। तेरह तीन उनतालीस हो जाएगा और उनतालीस और ये चालीस, कितने का अंतर, अंतर कितने का, एक का अंतर। कहां से एक का अंतर, चालीस से, यानी एक बटे चालीस और इंटू में हंड्रेड कर लो, एक बटे चालीस इंटू में हंड्रेड करोगे तो जीरो से जीरो और ये टू पॉइंट फाइव परसेंट आ जाएगा। कितना आ जाएगा, ये टू पॉइंट फाइव परसेंट आ जाएगा। जल्दी से देखिए, आया सभी को समझ में? किसी को कोई डाउट तो नहीं? जल्दी से बोलो भाई, किसी को कोई डाउट हो तो जल्दी से बोल दीजिए। डाउट नहीं? चले, तो आज हम लोगों ने Percentage के इतने क्वेश्चन किए। आपको ये क्लास अब कंटिन्यू मिलती रहेगी, VDO Exam तक लगभग लगभग मैं मैथ कवर करा दूंगा और आपको ये क्लास आपको कंटिन्यू मिलती रहेगी, आपको कोई गैप नहीं होगा, आपको ये क्लास वीडियो तक, VDO Exam तक कंटिन्यू मिलती रहेगी, ठीक है। और बाकी ये टेलीग्राम चैनल जरूर मेरा ज्वाइन कर लें, गूगल पर जाकर सर्च कर लें, ठीक है। और अभी मेरी हिंदी की फ्री क्लास अनअकैडमी लर्निंग ऐप पर एक बजे है, एक बजे हिंदी की बिल्कुल फ्री क्लास है, तो आप लोग जरूर ज्वाइन करिएगा एक बजे अनअकैडमी लर्निंग ऐप पर। बाकी प्लस सब्सक्रिप्शन के लिए मैंने आपको बता दिया है, मेरा कोड यूज करना होगा अक्षय फिफ्टी, जिससे आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। बाकी अनअकैडमी लर्निंग ऐप पर साढ़े आठ बजे रेगुलर मेरी हिंदी की क्लास इसी यूट्यूब चैनल पर आपको शाम को साढ़े आठ बजे रेगुलर लाइव क्लास मिलेगी, तो आप इस क्लास को जरूर ज्वाइन किया करें। ये आर एस पेपर फोर के लिए और मेंस VDO Exam के लिए सबके लिए इंपॉर्टेंट है। बाकी आप वीडियो को लाइक करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को पहले सब्सक्राइब करें और ये बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आने वाली क्लास की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहे और आप लोग क्लास टाइम पर ज्वाइन करें, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलें और वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। तो आज के लिए इतना ही, आप सभी साथियों को बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much, bye bye, take care.